हेलो फ्रेंड्स आज हम सिंख चमकाने का दोरपी के निम्बू से बताएंगे कि देखिए हमारी सिंख बहुत ज्यादा गंदी है चारो तरफ से भी कुल गंदी हो चुकिए कई बार हम हार्ट पिक से साफ करते हैं लेकिन हार्ट पिक से साफ तो करते हैं लेकिन उसमें दाग रहा जाते हैं तो हाट पिक से अलग तरिके से चमकाई जाते हैं वह मैं अगली वीडियो में बताऊंगे आज मैं निम्बू और सैंपू से आपको यह वीडियो दिखाऊंगी तो यह देखिए यह हमारा सैंपू का पाउच है हम इससे हम अपनी पूरी सिंख साफ कर देंग चारो तरफ हमने यह सैंपू डाला है और यह निम्बू है निम्बू को हम जैसे पकड़ेंगे पीछे से इसको पिछकाते रहेंगे आगे की तरफ से हमने जोर से पिछकाना है और इससे हम यह पूरी सिंख साफ करेंगे आप देखते रहें यह लगातार वीडियो में बने रहें न ज्यादा रसवाला यह निम्बू है आमारा थोड़ी देर के लिए हम इसको ऐसे ही रहने देंगे यह हमारे बर्तान करने का सको अच्छा है यह आप यह ले लेंगे नया वाला लेंगे लेकिन मैं इससे ही साफ परके आपको दिखाऊंगी अब हम पूरी सिंख को इससे रगर लेंगे सबस्टर कोैंगी जड़ी को फटे हम आपको अभयाला चास्टर करने आमारे को आमारे लोनाका सबस्ति हिरा लेांगे झाह दोगने नया वह मतले कैने वह करने किया सकते वेकिनौस्टर इससा है sights fem Fields कर दो कर दो आप इसको देखेंगे ये बिल्कुल आपको नई सिंख दिखाई देगी अच्छे साम इसको रगड लेंगे सिर्फ सेंपू से ही इसको चमकाना है और ये बहुत अच्छे से चमक जाएगी सिंख तो ये देखिए ये हमने पूरी अच्छे से रगड दिये हैं अब तो पानी से हम साफ कर देंगे क्मले कर देखिए हैं क्मले कर देखिए झाल झाल लग रही है ना हमारी नई सीख लग रही है पहले जैसी पानी ज्यादा लगता है साथ पने में बात में इसको अच्छे से हमने रगन रगन बूद बूद आपकर दिया है और देखिए यह हमारी शिंक साफ हो चुक है बात अच्छे शाफ हो चुक है आपको दिखाते हूं कैमरे से यह देखिए मिलते हम एक नई वीडियो के साथ दुबारे से